सबसे पहले राजस्तान की ये जो शांदार जीत है ये मानिय हमारे प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी जिनका मंत्र था ये सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास ये उसकी जीत है उनकी दीवी गैरंटी की जीत है ये जीत हमारे मानिय केंद्रिय मंत्री हो मिनिस्टर अमिचा जी की रणनीती की जीत है और ये जीत हमारे मानिय अध्यक्ष श्री नड़ा जी के कुशल नेतुत्त की जीत है और फिर सबसे important यह भी है यह जीत हमारे कार्यकरताओं की जिनके अथक प्रयास परिश्रम की जीत है उन्होंने दिन और रात हमारे माननी प्रदानमंत्री जी के जो सपने को साकार करने की पूरी कोशिश करते हुए उस दिशा में मेहनत करके यह परिणाम दिलाने का काम किया ह और सबसे बड़ी बात तो यह है कि यह जीत हमारे जनता जनारदन की है जिसने कांग्रेस के कुराज को नकारते हुए और भारती जनता पार्टी के सुराज को अपनाने का काम किया है और यह जीत दो हदार चौबीस में मोदी जी को फिर से देशवासियों की सेवा का अफसर देने की जीत है तो सबसे पहले राजस्तान की यह जो शांदार जीत है यह मानिय हमारे प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी जी जिनका मंतर था यह सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास यह उसकी जीत है उनकी दीवी गैरंटी की जीत है ये जीत हमारे मानने केंद्रिय मंद्री होम मिनिस्टर अमिचा जी की रणनीती की जीत है और ये जीत हमारे मानने अज्यक्ष श्री नड्दा जी के कुशल नेतुत्त की जीत है और फिर सबसे important यह भी है यह जीत हमारे कार्यकरताओं की जिनके अथक प्रयास परिश्रम की जीत है उन्होंने दिन और रात हमारे माननी प्रधान मंत्री जी के जो सपने को साकार करने की पूरी कोशिश करते हुए उस दिशा में मेहनत करके यह परिणाम दिलाने का काम किया है और सबसे बड़ी बात तो यह है कि यह जीत हमारे जनता जनारदन की है जिसने कांग्रेस के कुराज को नकारते हुए और भारती जनता पार्टी के सुराज को अपनाने का काम किया है और यह जीत 2024 में मोदी जी को फिर से देशवासियों की सेवा का अफसर देने की जीत